हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Maintenance Case स्पेसिफिकली 125 CrPC पर बात करने वाले हैं। दोस्तों 125 CrPC का एक ऐसा केस होता है जो मैट्रिमोनियल में सभी के ऊपर आता है और इसके थ्रू मेनली आपके ऊपर दबाव मेंटेन होता है, बिकॉज चाहे कोई भी अमाउंट आपके ऊपर ग्रांट हो जाती है और वो नाजायज होती है। नाजायज किस सेंस में कि आपने सब कुछ अच्छा करने की कोशिश करी, पत्नी अपने आप चली गई और फिर आपके ऊपर झूठे फैक्ट्स पर मुकदमा डाला है तो चीज नाजायज हो गई। या फिर पत्नी ने अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को, अपनी जॉब को छुपा करके आपके ऊपर मुकदमा डाला है और आपके ऊपर कोई मेंटेनेंस का अमाउंट बन गया तो भी वो नाजायज हो गया। तो इस तरह से यदि आपके ऊपर कोई भी पैसा है तो बड़ा खलता है देना कि एक तो इतना दूर से आप केस को फाइट करने जा रहे हो, देन पर मंथ आप उसको दे भी रहे हो। अब फॉर्चुनेटली कुछ केसेस के अंदर क्या होता है कि आपको ये पता भी चल जाता है कि आपकी वाइफ वर्किंग है और वो कहीं पर्टिकुलर जगह पे काम करती है, लेकिन उसके बाद भी जब आप कोर्ट को बताते हो तो कोर्ट आपकी बात को एंटरटेन नहीं करता और उसको एक मेंटेनेंस ग्रांट कर दिया जाता है जो कि बहुत ही अनजस्टिफाइड है और ऐसा अनेकों मामलों में हुआ है और अभी भी लगातार होता आ रहा है, जो कि पूरे तरीके से गलत है। अब देखिए एक एग्जाम्पल भी हम लेंगे और एक जजमेंट के थ्रू मैं आपको ये बात क्लियर करूंगा जहां पे ऑनरेबल कोर्ट ने कहा कि अगर पति जो है पत्नी का झूठ बता रहा है तो पहले वो चीज डिसाइड होनी चाहिए, उसके बाद आप 125 CrPC को डिसाइड करेंगे। ऐसा नहीं है कि उस चीज को तो आपने पेंडिंग रख दिया और 125 CrPC को डिसाइड कर दिया, तो ये तो पूरी तरह से अन्याय हो गया। तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखना, आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जजमेंट का लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके आप उसे पढ़ भी सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं, परिस्थितियां समान होने पर अपने मामलों में यूज भी कर सकते हैं। देखिए अब एक मामला ऐसा आया कि 125 CrPC का केस आपके ऊपर फाइल हुआ। फाइल होने के बाद आपको पता होगा उसमें एसेट्स और लायबिलिटीज का एफिडेविट दोनों पार्टी को देना होता है, पहले पत्नी को देना होता है और उसके बाद पति को देना होता है। अब पत्नी का एफिडेविट लगा था जिसकी कॉपी आपको मिल गई या आपने कोर्ट से निकलवा ली। अब आपने देखा कि उस एफिडेविट के अंतर्गत उसने लिखा है कि वो हाउसवाइफ है, लेकिन एक्चुअल में वो वर्किंग है। अब आपने थोड़ा सा मालूमात करी तो आपको पता चल गया कि वो कहां पर काम करती है, यानी कि पत्नी का झूठ निकल करके आ गया। अब कानून ये कहता है कि कोर्ट के अंदर यदि आप झूठा एफिडेविट देते हैं तो उस पर आपके ऊपर प्रोसीडिंग्स होंगी और उसके लिए एक स्पेसिफिक कानून भी है perjury का कि 340 CrPC आप फाइल करके कोर्ट को रिक्वेस्ट कर सकते हो कि इसके अगेंस्ट जो है प्रोसीडिंग को इनिशिएट किया जाए। तो पति ने इस मामले में ऐसे ही किया क्योंकि familycourt ने 125 CrPC में पत्नी का मेंटेनेंस ग्रांट कर दिया था 5000 रुपए, जबकि पति ने कोर्ट को यह कहा था कि भाई जो पत्नी है उसने झूठ बोला है, झूठा एफिडेविट दिया है और इसके लिए उसने एक 340 CrPC की पिटीशन भी फाइल की थी जो अलग से एक माइसलेनियस केस के रूप में दर्ज हुई थी, जिसकी पूरी नॉलेज familycourt को भी थी, ये ऑर्डर शीट से पता चलता है। लेकिन उसके बावजूद familycourt ने उस 340 CrPC को डिसाइड नहीं किया, वो वैसे ही पेंडिंग पड़ा रहा और इधर 125 CrPC को डिसाइड करके 5000 रुपए पर मंथ पति के ऊपर मेंटेनेंस लगा दिया। अब इसी ऑर्डर के खिलाफ जो पति है वो ऑनरेबल highcourt में आया था। इलाहाबाद highcourt में वो आया, उसने क्रिमिनल रिवीजन फाइल करी और वहां पर जो पति के एडवोकेट साहब थे उन्होंने कोर्ट को बताया कि भाई हमने 340 CrPC नीचे फाइल करी, पत्नी ने अपने एफिडेविट में बोला है कि वो हाउसवाइफ है, हम कह रहे हैं कि वो एक वर्किंग लेडी है, उसके प्रूफ दे रहे हैं, और उसके बावजूद भी कोर्ट उस तथ्य को ध्यान में नहीं रख रहा है, उस 340 CrPC को डिसाइड नहीं कर रहा है और 125 CrPC को डिसाइड कर रहा है, तो पूरी तरह से गलत है। ऐसे तो कोई भी झूठ बोल करके कुछ भी मेंटेनेंस बंधवा लेगा अपना, तो ये तो पूरा अन्याय हो गया। तो इन सारी चीजों को, इस पूरी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने देखा कि हाँ भाई बात तो सही है और familycourt की नॉलेज में भी है कि 340 CrPC इसी से रिलेटेड जो है वो पेंडिंग पड़ा है, तो उसको डिसाइड क्यों नहीं किया। तो यहाँ पर जो इलाहाबाद हाईकोर्ट थी, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने नीचे वाली जो कोर्ट है familycourt, उसको आदेशित किया कि भैया सबसे पहले तो आप 3 महीने के अंदर अंदर वो जो 340 CrPC की पिटीशन है उसको डिसाइड करो और उसके बाद फिर आप 125 CrPC को विदाउट एनी डिले डिसाइड करो। तो दोस्तों तब जाकर के न्याय हो पाएगा। तो इस तरह से जो पति की ये क्रिमिनल रिवीजन थी ये अलाउ हो गई। तो दोस्तों ऐसे कई बार आपके साथ भी होता है और मैक्सिमम मामले में तो ऐसे देखता हूँ आजकल जो आ रहे हैं जिनमें पति कहता है कि भाई वो काम कर रही है, 1.5 लाख रुपए महीना कमा रही है, 2 लाख रुपए महीना कमा रही है, मेरे बराबर आईटी कंपनी में यहाँ पे जॉब छुपा के खुद को हाउसवाइफ दिखा रही है और बेचारी दिखा रही है। और साथ ही familycourt में जब आर्ग्यूमेंट होते हैं तो लड़की का लॉयर जो होता है वो जब आर्ग्यूमेंट करता है तो कहता है बेचारी लड़की, इसके पास तो खाने पीने को भी नहीं है। तो कहने का मतलब एक सिंपैथी गेन करने की कोशिश की जाती है, मेरिट्स पे बात नहीं की जाती है। और अनफॉर्चुनेटली जो कोर्ट्स हैं, कोर्ट्स भी बहुत ज्यादा ध्यान नहीं, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो फटाफट निपटाओ। अरे किस बात की गाड़ी छुटी जा रही है भाई, एक आदमी बहुत दूर से आ रहा है, 500 किलोमीटर ट्रेवल करके आ रहा है, ये तो देखो कि उसके हाथ में क्या फैक्ट्स हैं, उसको मौका तो दो। इवन कई बार ऐसा हो जाता है, हमारे साथ भी होता है, एफिडेविट भी नहीं दे, देने देते, कहते हैं बस आर्ग्यूमेंट कर दो आप, आर्ग्यूमेंट करना पड़ता है फिर। अब भाई जब हमें मौका ही नहीं मिलेगा कोर्ट में, कोर्ट एक आखिरी ऑप्शन होता है किसी के लिए भी, और बहुत उम्मीद लेकर के कोई भी व्यक्ति, कोई भी पार्टी कोर्ट के अंदर आती है कि वहां से उसको न्याय मिलेगा। लेकिन जब न्याय के मंदिर में ही इस तरह से होगा, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो फटाफट करो। और दोस्तों इसमें भी सिस्टम इतना बायस्ड है। अभी एक 498 के केस में आ, क्रॉस एग्जामिनेशन का दौर था, एविडेंस चल रहे थे, तो वहां पर स्टेट एडजॉर्नमेंट पे एडजॉर्नमेंट देता है, आज हमारा गवाह नहीं आ रहा है, आज हम बुला नहीं पाए, आज ये नहीं हुआ, आज वो नहीं हुआ, हर एडजॉर्नमेंट उनकी अलाउ होती है। और हम लोग हर बार हमें ये बोला जाता है जिस दिन गवाह आएगा उस दिन क्रॉस करनी है, तुम्हारी तबीयत खराब है, तुम हॉस्पिटल में हो, तुम कहीं भी हो, आज ही क्रॉस करनी है। और चलिए खैर ठीक है, जो कोर्ट कह रहा है वो हम करते भी हैं, लेकिन कभी तो हो जाता है। तो अभी रिसेंटली एक मामला हुआ था, उस दिन क्या हुआ कि मैं सीरियसली बीमार हो गया और इतना बीमार हो गया कि हॉस्पिटल तक की नौबत आ गई, सब लोग वहीं पे थे। अब फिर भी एक जूनियर को भेज करके हमने एक एडजॉर्नमेंट दिलवाई, फोन पर स्टाफ को बताया भी कि भैया ऐसी ऐसी स्थिति हो गई है, आज क्रॉस नहीं हो पाएगी। लोकल गवाह था, लड़की का भाई था, लोकल गवाह था, उसके बावजूद कोर्ट ने अपॉर्चुनिटी खत्म।
आप इससे जो है क्रॉस कर ही नहीं सकते। अपॉर्चुनिटी खत्म करके आगे बढ़ा दी फ़ाइल और अगले गवाह को कॉल कर लिया। और उससे जस्ट पहले तीन एडजॉर्नमेंट स्टेट की तरफ़ से आई थी कि हमारा गवाह नहीं आ रहा, उस पर कोई दिक्कत नहीं थी। तो आप सोचिए कितना बायस्ड सिस्टम चल रहा है, मतलब हर तरफ़ से लड़के को मरना है। खैर बाद में हमने 311 की एप्लीकेशन दी कि गवाह को दोबारा बुलाया जाए, अभी वो पेंडिंग है तो उसको डिसाइड करवाएँगे। बट कहने का मतलब है दोनों पार्टीज़ को इक्वल मौका मिलना चाहिए ना। जब एक पार्टी को तो आप चार चार डेट दे रहे हो, चार चार एडजॉर्नमेंट अलाउ कर रहे हो, एक पार्टी की इतनी इमरजेंसी सिचुएशन में आप सिंगल एडजॉर्नमेंट भी अलाउ नहीं कर रहे हो, तो ये सिस्टम पूरे तरीके से बायस्ड है। और बहुत दुर्भाग्य से कहना पड़ता है कि सिस्टम पूरे तरीके से बायस्ड होकर के काम कर रहा है। तो ऐसे में आप अपनी सेफ्टी कैसे करें, तो उसके लिए ये जजमेंट जो मैंने बताया है इसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने अपने मामलों में, और इसको दे करके आप अपनी familycourt को कह सकते हैं, अगर आपके साथ भी सेम हो रहा है कि 340 की एप्लीकेशन पेंडिंग है आपकी, लड़की वर्किंग है, प्रूफ लगाए हैं, फिर भी कोर्ट उसको एंटरटेन नहीं कर रहा, तो आप ये जजमेंट वहाँ पर दे सकते हैं कि भाई ये जजमेंट है और इस जजमेंट के आधार पर जो है इसको तय किया जाए। ये जो जजमेंट है इसके अनुसार ही मेरे केस में भी पहले 340 CrPC Decide हो और उसके बाद जो भी नतीजा निकलेगा उसकी लाइट में 125 CrPC Decide हो। तो इस तरह से आप इस जजमेंट का यूज अपने मामले में कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.